गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो today is twenty seven of April twenty twenty two और डे है थर्सडे। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि हिमाचल प्रदेश hrtc_conductor के लिए जो वो आप सभी ने बहुत सारों ने जो वो मैसेज भेजे थे कमेंट बॉक्स में या पर्सनली मैसेज किए कि कैसे जो वो उसको फिल किया जाए। तो हालाँकि काफ़ी लेट आ, हो चुके हैं अब तो, क्योंकि लास्ट डेट जो वो एक मई है, तो चार पाँच दिन है आपके पास। ट्वेंटी सेवन है, ट्वेंटी एट, ट्वेंटी नाइन, मतलब कि तीन चार दिन ही बचे हैं। तो अगर किसी ने जो वो नहीं फिल किया है तो वो जो वो जल्दी जल्दी से उसको फिल करें, क्योंकि थोड़ा लंबा प्रोसेस है। क्योंकि आपको अगर रजिस्ट्रेशन ही नहीं की है तो जो वो आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगी, आपको सभी जो भी फॉर्म है वो जो वो फिल करना पड़ेंगे, मतलब कि स्कैन करके जो वो डालना पड़ेंगे साइट में, ठीक है। तो वो भी जो आप जल्दी जल्दी से करने की कोशिश करें। आप गूगल पे जाइए, सबसे पहले hppsc जो वो करिए, सर्च करिए, hppsc शिमला लिखा है यहाँ पे, देखिए hppsc सर्च करिए और यहाँ पे एंटर जो वो दबा दीजिए। तो जैसे ही एंटर किया तो आपको कुछ इस तरह से दिखेगा। आप सीधे ही जो वो लॉगिन पे चले जाइए। लॉगिन पे जाने के बाद जो आपको कुछ इस तरह से दिखेगा फिर, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो कुछ इस तरह से पैटर्न दिखेगा और यहाँ पे लिखा है, देखिए इस साइड लिखा है न्यू रजिस्ट्रेशन। अगर आपने रजिस्ट्रेशन ही नहीं की है तो आप पहले तो इस पे चले जाइए रजिस्ट्रेशन पे। मैं एक बार क्लिक करके देखता हूँ क्या क्या है इसमें। तो न्यू रजिस्ट्रेशन में जो आपको पहले तो देखिए यहाँ पे जो ईमेल एड्रेस है, मोबाइल नंबर है, सिक्योरिटी क्वेश्चन जो वो बोल रहा है, अगर आप भूल जाएंगे तो ये सिक्योरिटी क्वेश्चन जो पूछेगा, फिर आंसर भी है यहाँ पे। और यहाँ पे चलो मैंने तो पहले से ही जो रजिस्ट्रेशन करा रखी है। और यहाँ पे कुछ टर्म्स एंड कंडीशन जो लिखी हुई है, आप इनको जो वो पढ़ सकते हैं इंग्लिश में यहाँ पे या हिंदी में भी आप इसको देख सकते हैं। तो मैं बैक कर रहा हूँ क्योंकि मैंने रजिस्ट्रेशन कर दी है। आपने अगर रजिस्ट्रेशन नहीं की है तो रजिस्ट्रेशन पहले करें और उसके बाद आपका जो भी यूज़र आईडी होगा, रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो यूज़र आईडी होगा वो जो आपका जो ईमेल है वही यहाँ पे डालना है और आपको पासवर्ड जो मिलेगा वो आपने यहाँ पे डालना है। फिर यहाँ पे एंटर द कैप्चा, कैप्चा जो वो कोड जो वो यहाँ पे डालिए, बिल्कुल ऐसे जैसे ए जो वो स्मॉल लेटर में है, जी जो वो कैपिटल में है, ऐसे ही करके एक बार में ही इसको डाल दीजिए। तो मैं इसको डालने के बाद जो वो पासवर्ड और ईमेल एड्रेस जो भी था उसको डालने के बाद जो वो कैप्चा डाल देता हूँ। कैप्चा देखिए कैसे मैं डाल रहा हूँ, स्मॉल ए है तो मैंने स्मॉल ए टाइप किया, कैपिटल जी है तो मैं कैपिटल जी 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 कहाँ चला गया, जी जो वो आ, मैंने टाइप कर दिया, आप देख सकते हैं। फिर टू मैंने टाइप किया, फिर है क्यू है, फिर मैंने स्मॉल क्यू टाइप किया, फिर स्मॉल सी टाइप किया, फिर जो वो मैं यहाँ पे के टाइप करता हूँ कैपिटल वाला, फिर मैं लॉगिन कर देता हूँ यहाँ पे इसको। लॉगिन करने के बाद देखिए होम पेज कैसे खुलेगा। लॉगिन करने के बाद जो वो कुछ इस तरह से जो आपको आ, मिलेगा। फिर यहाँ पे आपका नाम होगा और यहाँ पे अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर दी है, आपने पर अगर अपना सिग्नेचर वगैरह और फ़ोटोज़ वगैरह डाल दिया है तो आपको यहाँ पे दिखेगा। और जो भी आपने फॉर्म जो फिल किया हुआ, जैसे आपने अगर पहले फॉर्म फिल किया था तो वो जो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, एडवर्टीज़मेंट में जो आपको मिल जाएगा। और जो भी आपने फॉर्म पहले फिल किए हैं वो भी इसके नीचे जो आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे जो जैसे कि यहाँ पे देखिए, अब ये जो लास्ट में जो लिखा है कि अप्लाइड बाय यू, तो यहाँ पे तो मैंने अप्लाई कर दिया है, ठीक है। अगर आपने अप्लाई नहीं किया है तो आपको जो यहाँ पे मिलेगा अप्लाई वाला ऑप्शन, उस पर क्लिक करें। फिर जो आपको आ, फिर आपको कुछ एक ऐसी ऐसा पोर्टल जो वो ओपन होगा, फिर उसमें कुछ एक चीज़ें जो वो आपने जैसे इंस्ट्रक्शन सॉरी रजिस्ट्रेशन के टाइम जो वो फिल कर दी है वो जो वो वहाँ पे जो वो फिल कर दी होगी पहले से ही। कुछ एक आपको फिल करना है, जैसे कि सबसे पहले तो आपको जो प्रेफरेंस देनी है एग्जाम के लिए वो जो वो देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे नहीं ओपन हो रहा है क्योंकि मैंने अप्लाई कर दिया है, तो मैं किसी और जीमेल से जो वो ओपन कर सकता हूँ वैसे। लेकिन आप जो वो यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करने के बाद जो वो जो भी प्रेफरेंस है ट्वेल्व की ट्वेल्व प्रेफरेंस जो वो कंपलसरी है आपके लिए भरना। आप पहले जैसे मंडी से हैं तो मंडी पहले कर लीजिए, फिर दूसरा ऑप्शन जो वो नज़दीक वाला बिलासपुर कर दो, कुल्लू कर दो, तो ऐसे जो आप कर सकते हैं। ऐसे ऐसे करके जो वो ट्वेल्व प्रेफरेंस जो आपको फिल करनी है। और आपको जो भी डॉक्यूमेंट है वो जो अगर आप आपको स्कैन करके इसमें डालने हैं तो आपकी जो उसकी उसका साइज़ होना चाहिए अप टू टेन के वी और दो एम बी से कम होना चाहिए। तो आप जो वो अपने लैपटॉप या कंप्यूटर जो भी है उसमें जो वो उसको जो वो उसका साइज़ जो वो छोटा करके डॉक्यूमेंट साइज़ करके करने के बाद जो वो पीडीएफ बनाइए, पीडीएफ जो वो पीडीएफ ही चलेगी यहाँ पे, ठीक है। पीडीएफ कोई भी डॉक्यूमेंट है वो जो वो पीडीएफ फॉर्म में जो वो होना चाहिए, जेपीजी फॉर्म में जो वो नहीं चलेगा। पीडीएफ आप पहले ही बना लीजिए, फिर जो वो एक एक करके डाल दीजिए। अगर आपने जो जैसे ईडब्ल्यूएस का भरा है या अगर आपने डॉक्यूमेंट्स वो जो भी एस सी कैटे जो भी कैटेगरी से रिलेटेड है वो जो आपको वहाँ पे फिल करना पड़ेगा। तो इसलिए पहले ही जो पीडीएफ बना लें, दो एम बी से कम होनी चाहिए, ठीक है, टेन के बी से ज़्यादा होनी चाहिए, टेन या बीस के बी से ज़्यादा देख लेना यहाँ पे, आ, लेकिन दो एम बी से छोटी हो, ठीक है, इस बात का ध्यान रखें। और जैसे ई डब्ल्यू एस का जो अगर आप कर रहे हैं तो नो एम्प्लॉय का आपको डालना पड़ेगा, हाँ बोनाफाइड आपके पास होना चाहिए, टेंथ प्लस टू का आपके पास स्कैन पीडीएफ फॉर्म में होना चाहिए, और नो एम्प्लॉय इनकम का आपके पास होना चाहिए, उसकी डेट आपको डालना पड़ेगी, वो सब सभी जो वहाँ पे आप डाल दीजिए, ठीक है। तो वो कंपलसरी है जिसका जो भी रिलेटेड कैटेगरी से रिलेटेड है और जो भी है। तो उसके बाद जो अगर आपने जो भी एप्लीकेशन नंबर है वो जो आपको वहाँ पे फिल करना पड़ेगा, एप्लीकेशन नंबर जो पिछला था वो डालना पड़ेगा यहाँ पे, नहीं तो आपको फिर से फीस देना पड़ेगी, ऐसा जो वो यहाँ पे आ जाएगा फिर से ऑप्शन, ठीक है। अगर आपने फिल कर दिया एप्लीकेशन नंबर, पहले फीस दे दी है तो जो आपको फिर ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फिर जो वो बोल-, बोलेगा कि आपने सबमिट कर दिया सक्सेसफुली लास्ट में, ठीक है। तो ऐसे करते करते जब वो डॉक्यूमेंट लास्ट में फिर से बताएगा वो कि डॉक्यूमेंट जो वो एक बार फिर से चेक करिए, फिर से वहाँ पे आपको कंफर्म करना है, दो बार कंफर्म करना है, लास्ट में सबमिट करना है। तो कुछ इस तरह से आप जो इसको फिल करिए। अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप जो वो मेरे व्हाट्सएप नंबर से जो व्हाट्सएप नंबर पर जो वो मैसेज कर सकते हैं। Thank you and have a nice day.